So hi guys welcome back मैं हूं Ishan I hope you all are good and fine. तो फाइनली यार आज की वीडियो में हम बात करेंगे फैमिली ऑफ सॉल्ट के बारे में, जिसमें मैं आपको baking soda, washing soda, bleaching powder और कॉमन सॉल्ट, इनकी हेल्प से कैसे आ, ये चीज़ बनाई जाती है, थोड़ा सा डिटेल में बात करेंगे। पीओपी भी हम बात करेंगे आगे। और अगर आपको इससे प्रीवियस पढ़ना है आ, इनकी रिएक्शंस के बारे में डिटेल, मैंने एसिड बेस एंड सॉल्ट की रिएक्शन में डिटेल कर रखा है, एक बार आप लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, प्लेलिस्ट है केमिस्ट्री की बना रखी है मैंने, उसमें सारी चीज़ें आपको केमिस्ट्री से रिलेटेड मिल जाएंगी और chemical reaction and equation chapter मिल जाएगा, और साथ ही साथ मेटल नॉन मेटल और ये इसका भी पार्ट आपको मिल जाएगा। तो गाइस यहाँ पे आप थोड़ी सी हम डिटेल बात करने वाले हैं एक्चुअली कॉमन सॉल्ट के बारे में, ठीक है, और ये कैसे रॉ मटेरियल की तरह यूज होता है केमिकल्स में। और आप सभी को पता होगा कि जो कॉमन सॉल्ट होता है वो उसको हम टेबल सॉल्ट बोलते हैं, और उसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है NaCl, ठीक है। कॉमन सॉल्ट का फॉर्मूला होता है NaCl। आप सभी को पता ही है जब एसिड और बेस को रिएक्ट करता है तो सॉल्ट फॉर्म्ड होता है, ठीक है। एसिड और बेस को रिएक्ट करते हैं तो साल्ट फॉर्म होता है प्लस वाटर फॉर्म्ड होता है। अगर ऐसी मैंने अगर मैं रिएक्शन करा देता हूं, ठीक है, HCl plus NaOH की, it also give a NaCl, it also give a NaCl। यही NaCl होता है जो हम टेबल सॉल्ट या फिर एक कॉमन सॉल्ट के नाम से जाना जाता है, ठीक है। मेनली आपसे बताया कि NaCl कैसे आता है समुद्र से या फिर कुछ रॉक्स वगैरह से ब्रेक डाउन होकर, मेनली वो उनका अपना तरीका है कैसे कॉमन सॉल्ट निकालते हैं। आ, तो मेनली ये ही यूज होता है एज अ कॉमन सॉल्ट, ठीक है। और घर वगैरह में भी हम यूज कर सकते हैं, थोड़ा रिफाइनिंग वगैरह करके, this is this can be use, ठीक है। तो यार अब हम बात करें कि कैसे कैसे यूज होता है और रिएक्शंस वगैरह में baking soda, washing soda बनाने में, तो सारी डिटेल बात करने वाला है, ठीक है। तो आगे मूव करते हैं गाइस। तो ये है sodium hydrooxide बनाने की प्रक्रिया है जिसमें हम NaCl को यूज करते हैं, और कैसे यूज करते हैं मैं आपको थोड़ा सा इसके फिगर के माध्यम से आपको बताने की कोशिश करूंगा। एक्चुअली हम इसे brine solution डालते हैं जब हम sodium hydrooxide बनाते हैं। brine solution मैं आपको बताता हूं क्या होता है। brine solution होता है NaCl plus H2O। अगर हम NaCl में पानी घोल दें वो brine solution होता है, ठीक है। नमक में NaCl common salt जो है उसमें पानी घोल तो वो Na वो brine solution बन जाता है। तो this is called the brine solution, ठीक है, this is called the brine solution. जब हम brine solution की इलेक्ट्रोलाइसिस कराते हैं, देखो यहाँ पर एक एनोड है एक कैथोड है, यहाँ पर इलेक्ट्रोलाइसिस करा के brine solution यहाँ से पास करा हुआ है, ठीक है। तो देखो NaCl भी कॉमन सॉल्ट जो है वो यूज हो रहा है sodium hydrooxide को बनाने में, ठीक है, बेस को बनाने में भी ये यूज हो रहा है। देखो तो एक्चुअली होता क्या है, इसमें क्या बनता है, एक NaOH बनता है, वो मैं अभी आपको बता दूंगा कैसे बन रहा है। एक क्लोरीन गैस निकलती है और एक हाइड्रोजन गैस निकलती है, ठीक है। NaOH बन रहा है, एक क्लोरीन गैस निकल रही है, एक हाइड्रोजन, सॉरी H2 लिख दिया, it's a hydrogen, ठीक है, एक हाइड्रोजन गैस निकल रही है, ठीक है।
यहाँ पे क्या हो रहा है, brine solution एंटर करा, ये मेम्ब्रेन है, एक मेम्ब्रेन है जो कि थोड़ा सा पार्टीशन के लिए यूज होता है, पर वाटर इन एंड आउट जा सकता है, सेमी परमेबल मेम्ब्रेन के आपने पढ़ा होगा। जैसे ही पानी में जाता ही ब्रेक डाउन हो जाता है। कैसे? Na plus Cl minus, आप देख रहे होंगे ये रहा चार्ज, ठीक है, ये चार्ज है। थोड़ा डिटेल में बात करेंगे, वीडियो लंबी हो सकती है, देखना जरूर, एंड तक देखना। एक ये ब्रेक डाउन हुआ H प्लस और OH माइनस में, ठीक है। मेन बात क्या हुई, Na ने रिएक्शन कर ली OH के साथ, H अलग निकल गया, Cl अलग निकल गया। किसके हेल्प से? एनोड और कैथोड, ठीक है। एनोड और कैथोड पर ये चीज निकल गई। एनोड पर क्या निकली? क्लोरीन गैस। कैथोड पर क्या निकली? H2 gas. Anode पर क्या निकली? क्लोरीन गैस, और कैथोड पर क्या निकली? आपकी H2 gas. तो इट्स अ एनोड और इट्स अ कैथोड, ठीक है। ये एनोड पर निकली, कैथोड पर लिखी और हमारा sodium hydrooxide बन गया, NaOH is a sodium hydroxide, ठीक है। तो ये इस प्रोसेस को बोलते हैं chlor alkali process. This process is known as chlor alkali process. Chlor alkali process is used when the brine solution is passed through the electrolysis process, and in the electrolysis pro-, uh, process there is a there is a dissociation of the ions. Ion क्या हो गया? Dissociate हो गया, ब्रेकडाउन हो गए। ब्रेकडाउन आयंस होने की वजह से one compound is formed, that is the NaOH and other is chlorine and hydrogen gas, ठीक है। तो ये बिल्कुल सिंपल है, बेसिक है, एग्जाम में से रिलेटेड आ जाता है। एनोड पर क्या होता है, कैथोड पर क्या होता है, तो ये चीजें आप जरूर ध्यान रखें। brine solution क्या होता है, NaCl plus H2O को मिला दे, वही brine solution मिल जाता है, ठीक है। It is a brine solution. Simple electrolysis करवाइए इलेक्ट्रिसिटी की हेल्प से, ठीक है। तो ये चीजें आई होप, uh, क्लियर हो गई। और यहाँ से हमारा, uh, NaOH निकल जाता है बाहर। ये इनलेट है, ये आउटलेट है, ये इनपुट है, ये आउटपुट है, ठीक है। ये सिंपल था, कोई ऐसा नहीं था। Uh, नेक्स्ट यार bleaching powder, काफी बच्चे काफी ज्यादा कंफ्यूज रहते हैं कि भाई bleaching powder समझ नहीं आ रहा, कैसे करें क्या करें। तो देखो यार, जो क्लोरीन गैस अभी brine solution में से निकली थी, ठीक है, अ, एनोड पर जो क्लोरीन गैस निकली थी, उसी को ही हम कैल्शियम हाइड्रोक्साइड में पास कर देते हैं। उसी गैस को ही कैल्शियम हाइड्रोक्साइड में पास कर दो, वो बन जाता है CaOCl2 और H2O। एक बना CaOCl2 और एक बना H2O। CaOCl2 क्या है? This is a bleaching powder, ठीक है। जो भी इलेक्ट्रोलाइसिस करा था हमने brine solution का, उसमें से जो Cl2 gas निकली, वही गैस हमने दोबारा यूज कर ली CaOH के होल ट्वाइस के साथ, और that is the bleaching powder यहाँ पे फॉर्म्ड हो गया, ठीक है। तो ये, अ, bleaching powder क्या होता है? CaOCl2, और, अ, through the actual composition is quite complex. तो यहाँ पर देख सकते हैं थोड़ा कॉम्प्लेक्स कंपाउंड्स है। इसके यूजेस काफी एग्जाम में काफी बार पूछे जाते हैं। एक्चुअली क्या होता है, ये कॉटन bleaching powder जो है कॉटन इंडस्ट्रीज या पेपर इंडस्ट्री में यूज होता है, वॉशिंग द क्लॉथ वगैरह, ठीक है। bleaching powder थोड़ा कपड़े वगैरह को साफ वाफ करने में यूज होता है, क्लींजिंग एजेंट का काम करता है ये, और, अ, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का भी काम करता है केमिकल इंडस्ट्री में। तो CaOCl2 is also oxidising agent, आपके दिमाग में रहेगा ये चीजें। एक काम करता है क्या, to make a drinking water free of germs. जैसे हमें जर्म्स निकालने हैं, ठीक है, किसी वाटर से, आपने देखा होगा दिल्ली के पानी में, जम्स वगैरह रहते हैं तो उनको पानी में कुछ एसिड क्लोरीन वगैरह की आपने महक वहक सूंघी होगी, ठीक है, कोई बड़े बड़े जो सिटीज़ होती हैं उनमें थोड़ा सा ये चीज़ें डाल जाती है क्योंकि वहाँ पर गंदगी ज़्यादा जाती है पानी में। तो ये वाटर को क्लीन करने में यूज होता है काफ़ी कंपनीज के थ्रू। तो bleaching powder is one of the important topic for your exam. Next की बात करते हैं baking soda के बारे में, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए। baking soda को मैं अगर सिंपली बात बोलूं यार, एक तरीके का बेस होता है, माइल्ड बेस होता है, ठीक है, लिटिल कम बेस होता है, बेसिक होता है, ठीक है, ज्यादा बेसिक करेक्टर नहीं होता इसका। इसका पीएच अराउंड ऐसी एट या एट पॉइंट समथिंग के आसपास ही घूमता रहता है। एक्चुअली घर वगैरह में भी यूज करते हैं हम खाना वगैरह बनाने में, जैसे बर्थडे पर छोले भटूरे जिसमें स्पॉन्जी लाना हो या फिर ढोकला हो गया, केक हो गया, इनमें जनरली यूज होता है baking soda. मैं आपको बता दूंगा कि रीजन क्या है आ, ये केक वगैरह में यूज होने का। तो यार ये भी जो फॉर्म्ड होता है ये आ, आपका NaCl carbon dioxide पास कराते हैं, यूज करते हैं, H two O use करते हैं, और एक इंपॉर्टेंट चीज है एन एच थ्री और यूज करते हैं इसमें, ठीक है, अमोनिया। तो ये जो कंपाउंड बनाता है ये बनाता है N A H C O three, ठीक है, N A H C O three और N H four C L, ये बनाता है ये कंपाउंड। एक तो बनाता है sodium hydrogen carbonate, sodium hydrogen carbonate, और नेक्स्ट बताता है अमोनियम क्लोराइड। देखो सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, ये कार्बोनेट तो यूज करेगा, baking soda के अंदर कार्बोनेट आना ही है, ये बात ध्यान रखना। तो कार्बोनेट को इसके साथ भेज देना और ये एन एच थ्री की जगह एन एच फोर, ये सी एल इसका यहाँ पर चला जाता है, ठीक है। ये रिएक्शन इस तरीके से आप कर सकते हो मेनली। यही है आपका baking soda, यही है आपका baking soda, ठीक है, this is a your baking soda, ठीक है। तो baking soda मैंने आपको बता दिया कैसे यूज करते हैं यार। NaCl होगा, कार्बन डाइऑक्साइड होगा, उसमें वाटर होगा, एन एच थ्री होगा। जब इनकी रिएक्शन हुई तो ये बनाएगा N A S C O three और एन एच फोर सी एल, ठीक है। बहुत ही सिंपल रिएक्शन है, इसमें ज्यादा खास कुछ है नहीं, मेनली जो मैंने गो थ्रू करा है, ठीक है। सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट फॉर्म करता है। अब जब हम baking soda को हीट करते हैं यार, N A H C O three को जब हम हीट करते हैं तो ये बना लेगा N A two C O three और plus carbon dioxide, carbon dioxide release कर देता है plus water. N A two C O three carbon dioxide plus water. ये कार्बन डाइऑक्साइड ही मेन रीजन है स्पॉन्जी होने का। आपने देखे होंगे ढोकला वगैरह आपके घर में बना होगा कभी, या छोले भटूरे वगैरह बनेंगे, वो फूल फूल जो जाते हैं, या फिर आपने देखा होगा ढोकले के बीच में स्पॉन्जी छेद छेद से रहते हैं। क्यों रहते हैं छेद छेद? कार्बन डाइऑक्साइड पास हो जाती है इससे, ठीक है। तो जब भी हम इस N A C O three को गर्म करते हैं तो N A two C O three बनता है plus C O two plus H two. ये चीजें ये sodium hydroxide फॉर्म करते हैं। तो baking soda का जो फॉर्मूला होता है ये होता है N A S C O three. ये मेनली आपको गो थ्रू करना है, इस चीज को आपको जरूर ध्यान रखना है। ये एक्चुअली baking soda क्या है, ये यूज होता है एसिडिटी वगैरह भी जब होते हैं। तो अगर मैं इनके uses की बात करूं, uses की, तो it is used as, it is, it is used as antacid, एसिडिटी में यूज होता है यार। क्या है, it is also use as a soda fire extinguisher, ठीक है, आग बुझाने के लिए, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड निकल रही है इसमें, तो कार्बन डाइऑक्साइड निकले तो सोडा फायर एक्सटिंग्विशर में भी यूज होता है ये, सोडा फायर एक्सटिंग्विशर, ठीक है, सोडा फायर एक्सटिंग्विशर। तो एंटासिड हो गया, सोडा फायर एक्सटिंग्विशर हो गया, और स्पॉन्जी बनाने में चीजों को उसमें यूज होता है। तो मेनली इसका ये काम है। तो आई होप इसकी reaction exam point of view के लिए आपको समझ आ गई होंगी। ये जब हीट होता है तो ये फॉर्म्ड होता है N A two C O three. अब मैं बाद में बताऊंगा ये N A two C O three क्यों फॉर्म्ड होता है। नेक्स्ट है washing soda, ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। Another chemical that can be obtained from the sodium chloride, ये भी अनदर केमिकल है जो कि सोडियम क्लोराइड से ऑब्टेन्ड होता है। एक्चुअली इसमें होता क्या है मैं आपको बताता हूँ। ये अभी जो N A two C O three जो पीछे प्रोड्यूस हुआ था, अभी मैंने आपको बताया था baking soda के उसमें, तो इसमें हम वाटर ऐड कर देते हैं टेन एस टू, ठीक है, तो ये थोड़ा सा वेटी होता है, ठीक है, तो ये हो गया N A two C O three dot ten S two. Mainly इसका ये सिंपल फॉर्मूला होता है, ठीक है। ये यूज होता है सोडियम कार्बोनेट, अ, जो है, ये सोडियम कार्बोनेट बोलते हैं, ये ग्लास सोप पेपर इंडस्ट्री में यूज होता है, सोडियम कंपाउंड मैन्युफैक्चरिंग में यूज होता है, बोरेक्स बनाने में। सोडियम कार्बोनेट ये यूज होता है क्लींजिंग एजेंट के लिए, क्लींजिंग घर वगैरह में कपड़े वपड़े धोने में भी यूज होता है ये washing soda. और it is also use होता है remove the permanent hardness of the water, hardness of the water को रिमूव करने यूज होता है, सॉफ्टनिंग के लिए यूज होता है, ठीक है, मेनली सॉफ्टनिंग वगैरह के लिए यूज होता है और इंपॉर्टेंट है ये चीजें। तो ये डॉट टेन एस टू की वजह से थोड़ा वेटी होता है, अगर आप ये कंपाउंड को देखें तो ये थोड़ा वेटी होता है, ठीक है। आगे आपको पीओपी वगैरह में पता चल जाएगा क्या होता है। तो ये किससे बनता है, ये वही पहले वाली जो ये जो N A two C O three produce होता है ना, ठीक है, उसी से ये प्रोड्यूस होता है। मतलब एक हर चीज एक दूसरे से लिंक है, आप यहाँ पे देख, देख रहे होंगे, ठीक है। नेक्स्ट यार प्लास्टर ऑफ पेरिस पीओपी, आपको पता है घर में पीओपी वगैरह हुई होगी, जब घर में पेंट वगैरह होता है तो पीओपी वगैरह व्हाइट सीमेंट वगैरह आता है जिसमें पानी डालकर वो थोड़ा सा टफ हो जाता है, वही चीज है। और जो वो टफ होता है उसको हम बोलते हैं यार gypsum, ठीक है, gypsum, it's you gypsum, ठीक है। और मैं इसको दोबारा से लिख देता हूँ यार, हम्म, यस ओके, ठीक है, ये होता है gypsum. एक्चुअली gypsum का फॉर्मूला क्या होता है, ठीक है, डॉट टू एस टू, ये इसका फॉर्मूला होता है gypsum का। ये कुछ इसके कंपाउंड होते हैं। और एक होता है यार कॉपर सल्फेट भी एक होता है, C U S O four dot five S two, ये भी एक क्रिस्टल होता है यार, ठीक है, ये भी एक क्रिस्टल होता है, कॉपर सल्फेट का क्रिस्टल होता है ये। पर ये कैल्शियम सल्फेट जो होता है ये gypsum होता है, ठीक है, ये अलग चीज है यार, और ये अलग चीज़ है, ये कुछ क्रिस्टल है, ठीक है, मैंने आपको बताया, ये आपको काफी ज्यादा हेल्पफुल होने वाला है। मैं इसकी डायरेक्ट रिएक्शन लिख देता हूँ, ज्यादा घुमाते फिराते नहीं आपको। जब आप gypsum को हीट कर देते हो यार, ठीक है, इसको मैं रफ कर देता हूँ, you will be confuse with this, मैंने थोड़ा सा आपको एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए बताया था। जब आप यार gypsum को हीट कर देते हो, ठीक है, जैसे कि, अ, gypsum हो गया C A S O four dot two S two O, जब आप इसे थ्री सेवेंटी थ्री केल्विन पर कर देते हो, थ्री सेवेंटी थ्री केल्विन पर, तो ये एक्चुअली कन्वर्ट हो जाता है C A S O four dot half H two O plus one whole one by two H two O, ठीक है, एक C S O four dot half H two O में कन्वर्ट हो गया one by one whole one by two में, ठीक है, तो ये इसका कन्वर्जन है हीट में। ये दोबारा भी रिवर्सिबल है, देखो कैसे, C A S O four dot half H two O plus one whole one by two H two O जब आप मिला दोगे तो ये अगेन gypsum बना देगा, C S O four dot ten H two O, ये अगेन gypsum बना देगा, मतलब पानी उड़ गया फिर पानी मिला दो तो फिर gypsum बन गया, तो ये भी gypsum हो गया, gypsum, ठीक है, और ये हो गई पीओपी, ठीक है, ये हो गया gypsum और ये हो गई पीओपी। आई होप चीजें आपको क्लियर हो गई होंगी, चीजें क्लियर हुई है, चीजें क्लियर हुई है, ओके। तो ये gypsum हो गया, ये पीओपी हो गया, gypsum कैसे कन्वर्ट हुआ, पीओपी कैसे कन्वर्ट हुआ 373 केल्विन पर, ये मेन चीज है। यूजेस के क्या होते हैं यार, एज अ, वाइट वॉशिंग में भी यूज कर लेते हैं घर में, ठीक है, और फ्रैक्चर्ड बोन, ठीक है, प्लास्टर करते हैं डॉक्टर, डॉक्टर प्लास्टर करता है जब फ्रैक्चर्ड हो जाती है बोन, ठीक है, फ्रैक्चर्ड बोन। और टॉयज बनाने में भी यूज होता है, मेकिंग टॉय, तो इसके काफी ज्यादा यूजेस है। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस के क्या क्या, gypsum मेन है, उसका फॉर्मूला याद कर लो, ये आपस में चीजें रिएक्शन होते होते ये कन्वर्ट हो जाती है आपस में एक दूसरे में। तो ये कुछ इसके इंपॉर्टेंट चीजें, व्हाइट पाउडर होता है gypsum, जो कि हम मिलाकर, जैसे व्हाइट सीमेंट आता है अंबुजा का, या फिर आपने कोई भी देखा होगा उसका व्हाइट सीमेंट आता है, उससे फिर पीओपी बन जाती है, ठीक है। पीओपी मेनली, मेनली आपको पता ही होगा यार, ठीक है, आप ये मैंने आपको यहाँ पर फॉर्मूला बताया। तो मैंने आई होप आपको चीजें सारी क्लियर कर दी, फैमिली ऑफ Salt से रिलेटेड सारी वीडियो आ चुकी हैं, तो एक बार कमेंट करें कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस पर चाहिए। और डिस्क्रिप्शन में काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो आपके काम की है, सारी chemistry मैंने सारी खत्म कर दी है ए टू जेड, और कुछ टॉपिक है जो आपको कमेंट करना है। आई होप वीडियो आपको अच्छी लगे, वीडियो अच्छी लगे तो एक बार लाइक वाइक करें, और चैनल पर अगर नए हो तो यार सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाओ, क्योंकि हम ऐसी लेटेस्ट वीडियो डालते रहते हैं साइंस है। तो आई होप वीडियो आपको अच्छी लगे। Bye bye, take care, good bye, bye bye, bye bye.